यहाँ पर दोस्तों इस वीडियो में आपको बताऊंगा bootloader unlock and custom recovery install के बारे में। जी हाँ, इस वीडियो में आपको बताऊंगा किसी भी realme devices के Bootloader को कैसे अनलॉक करते हैं और उसमें Custom Recovery को कैसे इंस्टॉल करते हैं without pc, उसके बारे में। बट ये सब बताने से पहले मैं आपको बता दूं, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो बस अभी का भी चैनल को सब्सक्राइब कर दो और साथ में जो नोटिफिकेशन बेल है उसको दबा के ऑल कर दो, ताकि जैसे ही मैं इन फ्यूचर कोई ऐसा वीडियो अपलोड करूँ तो आपके फ़ोन में जो नोटिफिकेशन है वो सबसे पहले पहुँच जाए। और साथ में मैं आपको बता दूं, अगर आपने अभी तक हमारे special Telegram group and channel को ज्वाइन नहीं किया है for realme custom ROMs and GSI, तो आप जगह उस ग्रुप को भी ज्वाइन कर सकते हो, साथ में चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हो। वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में सबसे ऊपर आपको लिंक मिल जाएगा। तो यहाँ पर दोस्तों सबसे पहले हमें उस फ़ोन में काम करना है जिसका हमें Bootloader Unlock करना है। तो फिलहाल मैं अपने realme C3 का जो Bootloader है उसको भैया अनलॉक कर रहा हूँ। तो अगर आपके पास realme का कोई से भी डिवाइस है तो आप उन सभी डिवाइसेस में यही सेम मेथड को फॉलो कर सकते हो। मतलब अगर आप यही सेम मेथड को अपने किसी भी realme devices के अंदर फॉलो करोगे तो आप भी भैया सक्सेसफुली अपने फ़ोन का जो Bootloader है उसको अनलॉक कर सकते हो। तो टेंशन वाली कोई बात नहीं है, मैं जो भी स्टेप्स वगैरह फॉलो करने वाला हूँ सब कुछ आप कंप्लीट फॉलो करो, वीडियो को विदाउट स्किप देखो तो आपको भैया सब कुछ समझ में आ जाएगा। तो अभी हमें सबसे पहले ना DeepTest ऐप को अपने फ़ोन में इंस्टॉल करना है। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप जाके वहां से डाउनलोड कर सकते हो। आपके पास चाहे कोई से भी realme का डिवाइस हो, आपके लिए भैया DeepTest जो ऐप है वो मैं दे दूंगा डिस्क्रिप्शन पे, तो जाओ यार डाउनलोड करो। और उसके बाद में सबसे पहले आप अपने फ़ोन में DeepTest ऐप को इंस्टॉल कर लो। DeepTest ऐप को इंस्टॉल करने के बाद में आपको स्टार्ट अप्लाइंग के ऊपर क्लिक करना है और उसके बाद में आपको नीचे यहाँ पे टर्म्स एंड कंडीशंस को एक्सेप्ट करके सबमिट एप्लीकेशन के ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप सबमिट एप्लीकेशन के ऊपर क्लिक करोगे आपका जो एप्लीकेशन है वो अंडर रिव्यू में चला जाएगा। Then आपको 15 टू 20 मिनट वेट करना है और उसके बाद में आप जैसे ही जाके चेकआउट करोगे आपका जो एप्लीकेशन है वो भैया सक्सेसफुली अप्रूव हो जाएगा। Then उसके बाद में आपको भैया अपने फ़ोन का जो डेवलपर ऑप्शन है उसको इनेबल करना है और डेवलपर ऑप्शन के अंदर जाके आपको OEM unlocking and USB debugging को ऑन कर देना है।
उसके बाद में आपको DeepTest ऐप, ऐप में वापस आना है और आपके सामने यहाँ पे कुछ इस टाइप का ऑप्शन आएगा कि start the in depth test. तो आपको सिंपल सा इस वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक कर देना है और आपने फ़ोन को भैया साइड में रख देना है, मतलब आपका जो मेन फ़ोन है उसको भैया साइड में रख देना है। अब जैसे कि मैंने आपको बताया भैया मैं अपने realme C3 का जो Bootloader है उसको अनलॉक कर रहा हूँ, तो इसको मैं भैया फिलहाल साइड में रख देता हूँ। और ये दोस्तों है मेरा realme C1, जिससे मैं अपने realme C3 का Bootloader Unlock करूँगा। अब यहाँ पर दोस्तों आपको ना अपने दूसरे फ़ोन में कुछ एप्लीकेशन, कुछ कस्टम रिकवरी इमेज और vbmeta इमेज को डाउनलोड करना है। सभी के सभी लिंक्स आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आपको जो भी कस्टम रिकवरी चाहिए आप उसको डाउनलोड कर सकते हो। TWRP रिकवरी चाहिए तो वो भी डाउनलोड कर सकते हो, पीच ब्लैक रिकवरी चाहिए तो वो भी डाउनलोड कर सकते हो, orange fox recovery, orange fox recovery चाहिए तो आप वो भी डाउनलोड कर सकते हो। लेकिन हाँ, एक एप्लीकेशन आपको डाउनलोड करना है प्ले स्टोर से, उसका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। साथ में कस्टम रिकवरीज का भी जो, अ, लिंक है वो भी डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और जो vbmeta इमेज है उसका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। बेटर है कि भैया आप ना Telegram Group को ही ज्वाइन कर लो, क्योंकि वहाँ पे जाकर अगर आप नोट्स रन करोगे ना तो आपको वहीं पे Telegram Group के अंदर ही सभी के सभी जो फाइल्स है वो आपको मिल जाएगा। तो टेंशन वाली बात नहीं यार, डिस्क्रिप्शन चेक कर लो, सभी के सभी लिंक्स आपको वहाँ पर मिल जाएगा। देन यहाँ पर दोस्तों डाउनलोड करने के बाद, मतलब सभी के सभी फाइल्स को डाउनलोड करने के बाद आपको अपने फ़ोन का जो OTG एक्सेस है ना उसको ऑन करना है, मतलब दूसरे फ़ोन का जो OTG एक्सेस है उसको भैया आपको ऑन करना है। अब ये जो सेटिंग है ना ये हर एक फ़ोन में अलग-अलग होता है, तो आप भैया गूगल में जाकर सर्च कर लो, अपने फ़ोन का जो मॉडल नंबर है उसको लिख के सर्च करो कि भाई how to turn on OTG access, तो आपको गूगल पे ही जो इसका आंसर है वो देखने को मिल जाएगा। तो सिंपल से आप अपने दूसरे फ़ोन का जो OTG एक्सेस है उसको ऑन कर लो। देन उसके बाद में भैया आप अपने फ़ोन को पहले फ़ोन से कनेक्ट कर लो, जो अपना मेन फ़ोन है ना उसके साथ में आप अपने, अ, दूसरे फ़ोन को कनेक्ट कर लो, मतलब realme C1 के साथ मैं अपने realme C3 को यहाँ पर फिलहाल कनेक्ट कर रहा हूँ। जैसे ही आप कनेक्ट करोगे आपके सामने कुछ इस टाइप के इंटरफेस आ जाएगा, मतलब आपके दूसरे फ़ोन में कुछ इस टाइप के इंटरफेस आ जाएगा। अगर आपके दूसरे फ़ोन में ये वाला इंटरफेस नहीं आ रहा है तो मैनुअली आप अपने Bugjaeger ऐप को ऑन कर लो, मतलब जो ऐप आपने गूगल प्ले स्टोर में से डाउनलोड किया था ना उस ऐप को आप मैनुअली ऑन कर लो। और ऑन करने के बाद में आपको यहाँ पे सिंपल सा एग्री करना है। एग्री करने के बाद में आपको बस स्वाइप करना है। स्वाइप करके एकदम जो यहाँ पे लास्ट वाला ऑप्शन आ रहा है ना ये है फास्ट बूट मोड, तो आपको इस वाले मोड पे आना है। देन आपके सामने यही सेम इंटरफेस आ जाएगा। हाईएस्ट पॉसिबल चांस है कि आप जैसे ही कनेक्ट करोगे अपने फ़ोन के साथ में वैसे ही आपके दूसरे फ़ोन में ये वाला जो इंटरफेस है आ जाएगा। बट अगर नहीं आता है तो उस केस में आपको क्या करना है उसके रिगार्डिंग भी मैंने आपको बता दिया है। फिर दोस्तों आपको यहाँ पे नीचे जो ये ब्लू कलर का बटन देखने को मिल रहा है ना, आपको सिंपल सा इसके ऊपर क्लिक करना है और यहाँ पे आपको कुछ कमांड्स टाइप करना है। जो भी कमांड्स आपको टाइप करना है वो सभी के सभी कमांड्स मैं आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में लिख के दे रहा हूँ, तो आप वहाँ से भी जाके कॉपी पेस्ट कर सकते हो। फिर मैं आपको बता देता हूँ, सबसे पहले आपको टाइप करना है fastboot devices एंड उसके बाद में आपको एंटर करना है, मतलब यहाँ पे जो ये, अ, प्ले का बटन आ रहा है ना आपको इसके ऊपर क्लिक करना है। और उसके बाद में आपको जो दूसरा कमांड टाइप करना है वो यहाँ पे है fastboot flashing unlock, ठीक है। देन जैसे ही आप ये कमांड टाइप करके एंटर करोगे आपका जो मेन स्मार्टफोन है, मतलब जिस फोन का आप Bootloader Unlock कर रहे हो उस फोन में आपको, मतलब उस फोन के अंदर आपके सामने कुछ इस टाइप का इंटरफेस आ जाएगा।
अभी दोस्तों आपको ना सिंपल से बस एक बार अपने वॉल्यूम डाउन बटन को प्रेस करना है। यहाँ पे साफ साफ लिखा है कि अगर आपको फ़ोन का Bootloader Unlock करना है तो वॉल्यूम डाउन बटन को एक बार प्रेस कर दो। तो सिंपल से आप अपने वॉल्यूम डाउन बटन को एक बार प्रेस कर दो और उसके बाद में आपको दोबारा अपने दूसरे फ़ोन में कुछ कमांड्स टाइप करना है। आपको अपने दूसरे फ़ोन में जाना है, मेक श्योर कि भैया दोनों फ़ोन यूएसबी केबल और जो ओटीजी मैंने आपको एडेप्टर बताया था ना उसके साथ में मतलब एक फ़ोन से दूसरा फ़ोन कनेक्टेड हो। तो आपको भैया सिंपल से अपने दूसरे फ़ोन में जाना है, मतलब वॉल्यूम डाउन बटन दबाने के बाद में आपको अपने दूसरे फ़ोन में जाना है कमेंट सेक्शन पे और वहां पे जाकर आपको टाइप करना है फास्ट बूट रिबूट। जैसे ही आप ये कमांड टाइप करोगे ना, आपका जो मेन फ़ोन है, जिस फ़ोन का आप Bootloader Unlock कर रहे हो, वो जो फ़ोन है वो आपका सक्सेसफुली ऑन हो जाएगा। और अभी दोस्तों आपका मतलब आपके फ़ोन का जो Bootloader है वो सक्सेसफुली अनलॉक हो चुका है विदाउट pc. तो अगर आपके पास भैया pc नहीं है मेरी तरह, तो आप अपने फ़ोन का जो Bootloader है वो अनलॉक कर सकते हो कुछ इस टाइप से। अब यहाँ पर दोस्तों बात करते हैं इसके बाद अगर हम Custom Recovery इंस्टॉलेशन की, तो आपका जो मेन फ़ोन है ना, मतलब जिस फ़ोन का आपने अभी भी Bootloader को अनलॉक किया है उस फ़ोन में आपको वापस से डेवलपर ऑप्शन को इनेबल करना है। तो सबसे पहले जाके आप डेवलपर ऑप्शन को वापस से इनेबल कर दो, देन डेवलपर ऑप्शन में जाके आपको दोबारा यूएसबी डिबगिंग को ऑन करना है। तो यूएसबी डिबगिंग को ऑन करने के बाद में आप अपने मेन फ़ोन को अपने दूसरे फ़ोन से कनेक्ट कर लो। जैसे आप कनेक्ट करोगे अगेन आपके दूसरे फ़ोन में कुछ इस टाइप का इंटरफेस आ जाएगा। अगर आपके दूसरे फ़ोन में कुछ इस टाइप का इंटरफेस नहीं आ रहा है तो जैसे मैंने आपको पहले ही बताया कि भैया मैनुअली जाके Bugjaeger ऐप को ऑन कर लो। जो Bugjaeger ऐप है उसको जाके मैनुअली ऑन कर लो। मैनुअली ऑन करने के बाद में आपको स्वाइप करना है, फास्ट बूट वाले इंटरफेस में आना है और उसके बाद में फाइनली आपके सामने ये जो इंटरफेस है ये आ जाएगा। देन सबसे ऊपर आपको ये जो रिबूट Bootloader का ऑप्शन देखने को मिल रहा है ना, आपको सिंपल सा इसके ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे आप इस वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक करोगे आपका जो मेन फोन है वो फास्ट बूट मोड के ऊपर आ जाएगा। देन उसके बाद में भैया आपको अपने दूसरे फ़ोन में ये वाला जो ब्लू बटन है इसके ऊपर आपको दोबारा क्लिक करना है, जो आपने पहले भी क्लिक किया था ना Bootloader Unlock के टाइम पे, तो इस वाले ब्लू बटन के ऊपर आपको दोबारा क्लिक करना है अपने दूसरे फ़ोन में। और यहाँ पर दोस्तों आपको ना कुछ कमांड्स फिर से टाइप करने हैं और जो भी मैं यहाँ पे स्टेप्स कर रहा हूँ ना, आपको यही सेम स्टेप्स फॉलो करना है, कुछ भी यहाँ पे मिस्टेक नहीं होना चाहिए। वीडियो को ध्यान से देखो, मतलब बार बार भी देख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। तो सेम चीज़ें भैया फॉलो करो, कोई मिस्टेक यहाँ पे नहीं होना चाहिए। सबसे पहले आप इंस्टॉल करोगे vbmeta इमेज को, उसके बाद में आप इंस्टॉल करोगे यहाँ पे Custom Recovery इमेज को।
जो भी कमांड्स है वो मैं आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में लिख के दे दूंगा, तो टेंशन वाली कोई बात नहीं है। सबसे पहले यहाँ पे कमांड है fastboot flash vbmeta, उसके बाद में आपको फाइल मैनेजर में जाके vbmeta इमेज को सिलेक्ट करके फ्लैश कर देना है। देन आपको यहाँ पे टाइप करना है fastboot flash recovery, then space देके आपको रिकवरी इमेज को सिलेक्ट करना है और उसको भैया सेम टू सेम फ्लैश कर देना है। जैसे ही आपके यहाँ पे vbmeta और Custom Recovery फ्लैश होता है, देन यहाँ पे आपको टाइप करना है fastboot reboot recovery. जैसे आप ये कमांड टाइप करके एंटर करोगे, आपका जो मेन फोन है उसमें भैया जो रिकवरी है, Custom Recovery है, वो बूट हो जाएगा। फिलहाल मैं यूज़ कर रहा हूँ पीच ब्लैक रिकवरी को अपने realme C3 के अंदर, क्योंकि realme C3 के लिए भैया कोई भी स्टेबल TWRP recovery अवेलेबल है ही नहीं। तो realme C3 में मैं फिलहाल Custom Recovery यूज़ कर रहा हूँ यहाँ पे पीच ब्लैक। तो आपके लिए भी भैया सभी के सभी रिकवरी फाइल्स अवेलेबल है, जैसे कि मैंने आपको वीडियो के स्टार्टिंग में बताया। फिर से मैं आपको एक बार बता देता हूँ, वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन पर आपको सभी फाइल्स के लिंक्स एंड कमांड्स देखने को मिल जाएगा, तो उसको ज़रूर से भैया चेकआउट कर लेना। तो ये था दोस्तों इस वीडियो में मैंने आपको बता दिया कि भैया अपने फ़ोन मतलब किसी भी realme Devices के अंदर जो Bootloader Unlock है उसको कैसे करना है और फ़ोन में भैया Custom Recovery को कैसे इंस्टॉल करना है विदाउट PC, उसके रिगार्डिंग मैंने आपको बता दिया है। तो वीडियो अगर आपको पसंद आया ना तो वीडियो को लाइक करो और मिलता है आपसे अगले वीडियो में वीडियो के साथ। तब तक के लिए ऐसे ही हमेशा स्मार्ट रहिए।
So now I gotta say goodbye.